Hello friends, welcome to taste in kitchen 24। आज हम बनाएंगे बहुत ही क्रिस्पी रेसिपी गोभी 65 और बहुत ही टेस्टी लगती है ये। जब भी कुछ चटपटा और क्रिस्पी खाने का मन करे तो ये गोभी 65 बनाए, बहुत जल्दी बन जाता है। तो इसके लिए हमने एक बाउल ले लिया है, दो टीस्पून मैंने इसमें तेल ले लिया है पहले। अब इसमें हम मसाले मिक्स करेंगे। तो एक चम्मच मैंने लाल मिर्च ले ली है, एक चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच मैंने इसमें हल्दी डाल दी है और वन फोर्थ टी स्पून Garam masala लिया है। Garam masala थोड़ा ही डालें, आप चाहें तो आधा चम्मच डाल दें। और दो चम्मच बड़ा मैंने खट्टा दही लिया है। थोड़े से कड़ी पत्ते को काट लिया था और हमने थोड़ा सा हरा धनिया धोकर काट लिया था। इन सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा हम नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। अदरक लहसुन का पेस्ट भी आप चाहें तो अभी डाल सकते हैं, मैंने बाद में ऐड किया था। तो इस तरह से फूल गोभी को हमें इतने इतने बड़े पीसेस काट लेने हैं इसके। थोड़ा सा गर्म पानी करके उसमें नमक डाल के उसमें आप फूल गोभी को डालकर रख दें थोड़ी देर के लिए। फिर उसे मैंने उसमें से निकाल दिया था गर्म पानी में से। अब इसमें हम डाल देंगे मसाले में। करीब एक चम्मच मैंने इसमें नींबू का रस डाल दिया है। इसका जो खट्टा टेस्ट होता है वो बहुत अच्छा लगता है, तो इसमें आप नींबू का रस और भी डाल सकते हैं। दही मैंने खट्टा लिया इसलिए हमने नींबू का रस कम ही डाला है। अब इसमें हम फूल गोभी को डाल देंगे और अच्छे से हमें मिक्स करना है। तो फूल गोभी जब भी आप तोड़ें तो उसके जो फ्लावर है वो थोड़े बड़े-बड़े ही रखें, बहुत छोटा-छोटा पीस नहीं कर दें आप, बड़े-बड़े थोड़े फूल को रखें। अब इसमें मसाला अच्छे से मिक्स कर देना है और करीब पंद्रह मिनट के लिए हम इसे मैरिनेट करेंगे। और इसमें मैंने एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। अब आप चाहें तो स्टार्टिंग में डाल लें। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो फूल गोभी के अंदर तक मसाला बैठ जाना चाहिए, हल्के हाथ से अच्छे से लगाएं मसाले को। अब इसमें हमें चावल का आटा डालना है। तो मैंने तीन चम्मच इसमें चावल का आटा लिया है और तीन चम्मच ही हम इसमें कॉर्नफ्लावर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चावल का आटा नहीं हो तो आप नॉर्मल जो राइस होता है उसको मिक्सी जार में पीस लें। अब ये एक एक फूल को अलग-अलग करके तेल में डालना है। तो तेल को आपको अच्छे से गर्म कर लेना है पहले, फिर उसमें गोभी डालें, नहीं तो वो बिल्कुल चिपक जाएगी। और एक एक फूल अलग कर कर डालें, नहीं तो वो एक जगह इकट्ठा हो जाएगी और अच्छा टेस्ट नहीं आएगा, क्रिस्पी नहीं बनेगी। तो तेल को बहुत तेज़ गर्म करना है आपको। फिर उसमें ये गोभी डाल देनी है, एक एक पीस अलग कर कर डालें। फिर जब थोड़ा सा सिक जाए उसके बाद इसे पलटें। इसे हाई फ्लेम पर ही पकाना होता है, तो आप इसे हाई फ्लेम पर ही फ्राई करें, बहुत ही क्रिस्पी तैयार होंगे। आप चाहें तो पहले दो बार भी फ्राई करेंगे इसे तो क्रिस्पी हो जाएंगे। जैसे एक बार फ्राई कर लें, फिर इसे निकाल दें, थोड़ी देर बाद तेल तेज़ तेल को गर्म कर कर और उसमें दोबारा डाल दें आप।
तो ये बहुत ही क्रिस्पी हो जाएंगे। मैंने इनको एक ही बार फ्राई करा है और काफ़ी क्रिस्पी हो गए थे। हमने इसमें चावल का आटा जो डाला है उससे बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार हुए हैं। तो जब भी आपको छोटी मोटी भूख लगे या कोई गेस्ट आ रहा हो, कुछ स्पाइसी और क्रिस्पी खाने का मन करे तो इस तरह से Gobi 65 बनाएं। तो गोभी अच्छे से फ्राई हो गई थी, मैंने उसको तेल से बाहर निकाल लिया है। थोड़ा सा कड़ी पत्ता और हरी मिर्ची को हमने पहले ही धोकर रखा था, उसको हम थोड़ा सा तेल में सेक लेंगे। तो थोड़ा ध्यान से सेकें, नहीं तो ये जो मिर्ची है ये चटकती है तेल में। अब इसको सर्व कर लेंगे। मैंने टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है। ऊपर से इतना क्रिस्पी और अंदर से कितना सॉफ्ट, और खाने में बहुत ही बढ़िया टेस्ट है इसका। आप एक बार बनाएंगे बहुत ही पसंद आएगी आपको ये रेसिपी और हर बार बनाना पसंद करेंगे। तो कोई छोटी मोटी पार्टी कर रहे हो आप तो उसे उसमें इस स्नैक्स को रखें, चाय के साथ बनाएं इसे, बहुत पसंद आने वाली है और बहुत ही कम सामान से तैयार हो जाती है, बहुत कम टाइम लगता है इसे बनाने में। तो कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कैसी लगी है ये मेरी Gobi 65 की रेसिपी। और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें, चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।